स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel की सच्ची खबरों में। कहना चाहूंगा यहाँ पे बुधवार को कलेक्ट्रेट में बैठक कल हुई है, वहीं पर बैठक करती डीएम व सीडीपीओ। अभी आपको बताना चाहूंगा इस बैठक में क्या-क्या बड़ी जानकारी है और क्या-क्या चीजें ऐसी हैं जिनके लिए हम चैनल के माध्यम से अपनी और भी जिलों की बहनों को और भी राज्यों की बहनों की आवाज लगाई जा सकती है। तो कहना चाहूंगा यहां पर यह जो खबर है वो श्रावस्ती से, यानी कि उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जिले से है। वहां पर यह बैठक हुई है। बुधवार को कलेक्ट्रेट में राज्य पोषण मिशन के जिला स्तरीय समिति की बैठक हुई थी, जिसमें आंगनबाड़ी केंद्रों की समीक्षा की गई है तथा सभी बच्चों और गर्भवती महिलाओं को नियमित पोषाहार देने का निर्देश दिया गया है। और बैठक की अध्यक्षता करते हुए डीएम यसु जो आपके रस्तोगी जी हैं, उन्होंने कहा है कि कुपोषित बच्चों एवं में जो है एनीमिया से जो ग्रसित महिलाएं हैं उनका विशेष रूप से ध्यान रखा जाए और समय से उन्हें इलाज एवं जो पुष्टाहार वगैरह उपलब्ध कराकर स्वास्थ्य बनाया जाए, यानी कि स्वस्थ बनाया जाए, उनका स्वास्थ्य का ख्याल रखा जाए। लेकिन एक बात है यहाँ पे, जैसा कि लिखा हुआ है कि बैठक में बताया जा रहा है कि जिले में 126 आंगनबाड़ी केंद्र में हैंड पंप की स्थापना कराया जाना था, जिसमें से मात्र 28 हैंड पंपों की स्थापना की गई है, जबकि 98 आंगनबाड़ी केंद्रों में अभी तक धन देने के बावजूद भी जो है हैंड पंपों की स्थापना नहीं हो सकी है। और इस पर जिला अधिकारी ने नाराजगी जताते हुए अधिशासी अभियंता जल निगम के प्रतिनिधि को कड़ी फटकार लगाई है और बताया जा रहा है कि जल्द ही नल लगवाने का निर्देश दिया गया। यानी कि पैसा सरकार की तरफ से भेजा गया और वहां पर विभाग के अधिकारी कहें या बहनों जिसके अंडर में काम करवाना था उसके चलते ये नल वगैरह की स्थापना नहीं हो पाई। बताया जा रहा जिलाधिकारी ने कुपोषित बच्चों के घरों का सर्वेक्षण कराकर शौचालय, खाद्यान्न, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना के तहत जॉब कार्ड बनाकर रोजगार देने के साथ ही अन्य सरकारी सुविधाएं देने का निर्देश दिया है। और डीएम ने निर्देश दिए हैं कि जो अधिकारी गांव में नोडल अधिकारी के रूप में तैनात किए गए हैं वे गांव में जाकर जो है एएनएम वगैरह हैं, आशा बहनें हैं और आंगनबाड़ी कार्यकर्ती से हैं, जो उन सभी से अति कुपोषित एवं कुपोषित बच्चों की लिस्ट लेकर उनके अभिभावकों से बात करके बच्चों को स्वस्थ बनाने के लिए पौष्टिक आहार के टिप्स भी बताएं। और बैठक का संचालन जो है जिला कार्यक्रम अधिकारी आशा सिंह ने भी किया था। और इस अवसर पर जो सीडीपीओ अमनीश राय और आपके एडीएम योगे, योगानंद जी हैं पांडे और डॉक्टर वीके सिंह, ये जो, जो लोग हैं वो मौजूद रहे थे। तो कहना चाहूंगा यहाँ पे ये तो हो गया बच्चों और गर्भवती महिलाओं को जो है पुष्टाहार वगैरह देने के मामले को लेकर के, उनमें कुपोषण के स्तर में सुधार को लेकर के। दूसरी बात कहना चाहूंगा, सोनभद्र की जो बहनें हैं उत्तर प्रदेश की, उनके लिए एक जानकारी है वहां से निर्वाचन आयोग को लेकर के, जिनकी बहनों की ड्यूटी बीएलओ में लगी है, तो मतदाता सत्यापन का जो बहनें काम कर रही हैं उनके फोन से जो सत्यापन कराए जा रहे हैं वोटरों के, तो उसका काम 18 नवंबर तक पूरा करें, यानी कि 18 नवंबर तक का समय दे दिया गया है। बढ़ रहा है ये समय धीरे धीरे। अभी 30 सितंबर था, उसके बाद में मीटिंग यानी कि सब कुछ हुई, फिर और बढ़ाया गया, 20 अक्टूबर की गई, अब 18 नवंबर, क्योंकि काम हो नहीं पा रहा है, बहनों को जो है मुसीबतें आ रही हैं, कहीं जगह फ़ोन नहीं है, कहीं फ़ोन है तो रिचार्ज नहीं है, कहीं टावर की समस्या, कहीं फ़ोन को चार्ज करने की समस्या, तो कहीं फ़ोन घटिया है तो किसी के फ़ोन पहले ही ख़राब हो चुके हैं और किसी के पास फ़ोन है ही नहीं, तो ऐसे में वो क्या दूसरों से मांग करके काम करें। तो कहना चाहूँगा ये सारी समस्याएं बहनों को आ रही हैं, जिसके चलते मतदाता सत्यापन का कार्य बहुत धीमी गति से चल रहा है। यहाँ पे लिखा भी है सत्यापन में धीमी गति पर ओबरा और रॉबर्ट्सगंज को चेताया भी गया है। डीएम ने कहा है कि जिम्मेदारी पूर्वक त्रुटियां जो है त्रुटि रहित सूची बनाएं, यानी कि जिनमें गलतियां ना हो वो सूची बनाई जाए। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई जाना कि मतदाता सूची को बेहतर बनाने के लिए पूरी तत्परता व बारीकी के साथ फीडिंग की की जो है कार्रवाई करें ताकि सही मतदाता सूची तैयार हो सके। 18 नवंबर तक इसे हर हाल में पूरा कर लिया जाए। तो ये जो समय दिया गया 18 नवंबर तक का, ये सिर्फ और सिर्फ सोनभद्र जिले के लिए, उत्तर प्रदेश के बता दूं आपको, बाकी के जिलों के लिए जरूरी नहीं है कि वहां पर आपके अधिकारी किस तरह का दबाव बनाए हैं और कितनी जल्दी आपसे काम लेना चाह रहे हैं। तो कहना चाहूंगा, आगे आपको बताना चाहूंगा, सिर्फ दवा पिलाते रहिए, नहीं लौटेगा पोलियो। यानी कि पोलियो जो अपने देश से, अपना भारत देश पोलियो से जो है मुक्त हो चुका है, आप सब जानते हैं, खतरा नहीं है। लेकिन फिर भी बताया जा रहा है, आगरा से पोस्ट निकली थी कि पोलियो की जो दवा है उसको बराबर पिलाते रहिए, तो कहीं कोई रिस्क वगैरह नहीं लेना है। तो यहाँ पे लिखा है कि देश पोलियो मुक्त हो चुका है, इसका अब कोई खतरा नहीं है, लेकिन इस भुलावे में रहना भी ठीक नहीं है। सही समय पर बच्चों को जिंदगी की दो बूंद देना जरूरी है। अब इसके इंजेक्शन भी आ गए हैं। स्वास्थ्य विभाग के अलावा निजी अस्पताल और एनजीओ भी इस काम के में जो है वो पीछे नहीं है। 80 के दशक की बात करें तो हर साल पचास हजार से एक लाख के आसपास पीड़ित जो थे वो सामने आ रहे थे। इतने हमारे देश में बच्चे पोलियो के शिकार हो रहे थे हर साल। खुद सोचिए, 80 के दशक की बात मैं कर रहा हूं, तब हर साल 50 और 1 लाख के करीब जो पोलियो के मरीज हो रहे थे। पोलियो अभियान की सफलता के बाद 2011 में, 2011 में सिर्फ एक केस सामने आया था और वो भी हावड़ा, पश्चिम बंगाल में। 18 महीने की एक बच्ची को पीड़ित पाया गया। 80 के दशक में 125 देशों में पोलियो से हर साल 3 लाख जो है पचास हजार मरीजों को लकवा हो रहा है, लकवे की बीमारी। 2017 में यह आंकड़ा 22 रह गया। आगरा की बात करें तो जिले में वैक्सीनेशन की स्थिति इक्यानवे प्रतिशत है और विश्व स्वास्थ्य संगठन अगर उसकी बात की जाए, उसकी मॉनिटरिंग की, तो उसके मुताबिक यह कहना है कि 75% से अधिक है और सरकारी अस्पतालों में बच्चों को जन्म के एक घंटे बाद ही पोलियो दवा पिलाई जा रही है। निजी अस्पतालों में भी तत्काल टीके लगाने का भी इंतजाम है। तो कहना चाहूँगा पोलियो जो एक बड़ी बीमारी थी जिसको किसने मिटाया, हमारी इन्हीं आंगनबाड़ी बहनों ने, आप सबने मिलकर के मिटाया। तो कहना चाहूँगा इसमें काफ़ी हमारी बहनें बेचारी वृद्ध हो चुकी हैं, जिनको प्रमोशन से उम्मीदें थीं कि कुछ भला हो जाएगा, तो अब उनकी उम्र भी निकल चुकी। सरकारों ने पेंशन की ऐसी कोई सुविधा नहीं रखी कि बुढ़ापे में उनका जो है जीवन यापन हो सके। तो इन सब चीज़ों को अगर ध्यान में रखा जाए तो आंगनबाड़ी बहनें आज बहुत ही ज़्यादा परेशान नज़र आ रही हैं। तो कहना चाहूँगा ये जो अभियान सफल हुआ है पोलियो का, ये हमारी बहनों की देन है, उन्हीं यशोदा माँ की देन है, जिसको मोदी सरकार ने पिछले साल कहा था कि आप यशोदा माँ हैं, उन्होंने तो एक ही ललना पाला था, आप तो लाखों पाल रही हो। खैर ये बात सत्य थी और ये बात सौ में सौ परसेंट सत्य है, लेकिन उनके कहने का अंदाज अलग था, नज़रिया अलग था। क्योंकि नज़रिए की अगर बात की जाए तो उन्होंने कहा था दिवाली पर आपको मैं जो पैसा दे रहा हूँ पंद्रह सौ वो मिल जाएगा। वो जानते हैं कि ये, ये यशोदा माँ है, तो क्या अपनी यशोदा माँ के लिए सरकार मात्र पंद्रह सौ रुपये देना चाहेगी? क्या उस सरकार को दिखाई नहीं देता कि हम इनसे कितना काम करवा रहे हैं? विभागों का काम तो दूर की बात, गैर विभागों का काम भी बढ़ता है। तो क्या अपनी यशोदा माँ का ये कन्हैया एक बार भी जो है ध्यान नहीं रख सकता कि हमने जो कहा था, जो वादा किया था, क्या वो पैसा हर एक राज्य में वहाँ के राज्य सरकार मुख्यमंत्री बहनों को एक साल हो चुका दे पाए हैं या नहीं? क्या हमारा कहा हुआ जो एक बात थी जो कही हुई वो क्या जुमले में तो नहीं बदल गई है? इन चीज़ों के बारे में जरा सा भी नहीं सोचा और इन सबसे भी उठ करके ये पंद्रह सौ तो जो दिया सो दिया, क्या सरकार जो समझती है कि आंगनबाड़ी यशोदा माँ है तो क्या अपनी यशोदा माँ के लिए वो जो है इन चार हजार यानी कि पैंतालीस सौ रुपये जो केंद्र सरकार एक तरह से दे रही है, क्या इससे ऊपर देने के लिए सोचा क्यों नहीं? क्या हमारे इस कन्हैया ने कुछ क्यों नहीं सोचा? हमारी आंगनबाड़ी बहनें ये सवाल करती हैं कि वही यशोदा माँ आज बुलाती हैं, वही यशोदा माँ झारखंड में भी है, वही यशोदा माँ उत्तर प्रदेश में है, राजस्थान में है, मध्य प्रदेश में है, पूरे भारत देश में है। तो कहना चाहूँगा हर जगह से धरनों के माध्यम से यही यशोदा माँ सड़कों पर निकल के चली आती हैं और सड़कों पर आवाज़ उठाती हैं कि हमें हमारा हक चाहिए, हमें अपने बच्चों का भविष्य आगे संवारना है और हमें अपना परिवार चलाना है, जिसके लिए चार हज़ार में आज का खर्च नहीं चलता, क्योंकि सरकार कहती है सब्सिडी भी छोड़ दीजिए। तो एक तरफ आप सब कुछ तो लूट ही रहे हैं, दूसरी तरफ उनको कुछ नहीं दे रहे हैं। तो ये यशोदा माँ अपने बच्चों को कैसे पालें, और ये कन्हैया तो छोड़ करके उनको चला गया, ये तो आप जानते ही हैं। तो कहना चाहूँगा ये जुमलेबाजी कब तक चलेगी, इन सब का जवाब आंगनबाड़ी बहनें ढूंढ रही हैं। उम्मीद यही है कि अभी समय है, चुनाव आएंगे, सब कुछ आएगा। मोदी जी जिन जो आपसे उम्मीद बहनों को थी उसको टूटने मत दीजिए, अभी भी देर नहीं हुई है, क्योंकि देर है तो उसमें एक राहत भी मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा। जो हुआ सो हुआ, एक साल बहनों ने कैसे अपना वक्त गुजारा है इन 1500 के बदले और साथ ही साथ जुमलों के बदले, जो कि आपसे उम्मीदें थी कि आप आएंगे तो इनकी स्थिति में सुधार हो जाएगा, बाल विकास विभाग को आप सुदृढ़ करेंगे। तो इन सब चीज़ों को अगर ध्यान में रखा जाए तो अब समय काफ़ी हो चुका है। अगर अब भी देर आप करते हैं, एक साल दो साल ऐसे ही अगर आप बहनों की दशा में सुधार नहीं हो पाता तो ये वहाँ पर बहनों की उम्मीदें टूटेंगी, फिर आप पर से जो भरोसा है वो पूरा का पूरा टूट जाएगा, क्योंकि अभी भरोसे की जो डोर है वो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत जुड़ी हुई है। अब वो उतनी मजबूत नहीं रही जो आपसे पाँच साल चार साल पहले यही हर घर घर में आंगनबाड़ी और उनके बच्चे, उनके पति, घर का हर एक सदस्य कहता था कि मोदी सरकार आएगी तो हम लोगों के बारे में कुछ सुनेगी, क्योंकि स्टार्टिंग में बोला गया हम लोगों को रोजगार देंगे, नौकरियां देंगे, सब कुछ करेंगे और गरीबी मिटाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आंगनबाड़ी की स्थिति में सुधार होगा। कई कई राज्यों में मुख्यमंत्रियों ने ऐलान किया और उससे भी बढ़कर के आंगनबाड़ी ये सोच रही थी कि भले ही मोदी जी ने नहीं कहा, लेकिन वो एक देश के अच्छे प्रधानमंत्री हैं, वो जो जिस तरह से भाषण देते हैं, जिस तरह से वो हमदर्दी दिखाते हैं, उसको देखते हुए बहनों ने सोचा कि हमारी स्थिति में सुधार तो ये करेंगे ही। इस वजह से आपकी पार्टी को सपोर्ट भी किया गया, लेकिन फायदा और नतीजा जिसको हम बोले क्या निकला वो आप सबके सामने है। हर राज्य में, चाहे वो वहाँ कांग्रेस की पार्टी हो, चाहे भाजपा की पार्टी हो, चाहे आम आदमी पार्टी हो, चाहे अन्य जो हमारी अन्य पार्टियां हैं वो हो, कहीं पर भी आंगनबाड़ी की स्थिति में सुधार आज तो है इस समय देखने को नहीं मिल रहा है। चाहे जितने धरने हों, झारखंड जैसे राज्य में दो महीने धरना हो चुका, उसके बावजूद न वार्ता ढंग की हुई, न सरकार ने देने का मन बनाया, उल्टा धरने का उनका जो रुख था वो भी मोड़ा और बहनों पर लाठीचार्ज, ये सब कुछ भी देखा।